Hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम जो marketing का टॉपिक लेके आए हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही बढ़िया टॉपिक। और ये जो टॉपिक है वो हम हमारे पिछले जो टॉपिक है, जो पिछला हमारा लेक्चर था उसके साथ थोड़ा सा रिलेटेड है। अगर आपने वो टॉपिक देखा होगा, वो लेक्चर देखा होगा तो आपको ये चीज़ आसानी से समझ आ जाएगी। तो फिलहाल अभी हम जो बात करने जा रहे हैं that is the product line. Definition हमने लिखी है। डेफिनेशन क्या है? It refers to a group of products that are closely related because they satisfy a class of needs, are used together, are sold to the same customer groups, are marketed through same type of outlets और fall within given price range. काफ़ी बड़ी डेफिनेशन है, पर हम इसे समझते हैं product line होता क्या है। Product line एक्चुअली में क्या है? ग्रुप ऑफ प्रोडक्ट्स। काफ़ी सारे जो भी कोई मार्केटर या कंपनी है वो अपने प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च करती है, ठीक है। तो वो ग्रुप ऑफ प्रोडक्ट्स, वो डिफरेंट डिफरेंट जो ग्रुप्स हैं प्रोडक्ट्स के, उनको लॉन्च करेगी, ठीक है। चाहे हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड हो, वो सोप भी लॉन्च कर रही है, सोप भी बना रही है, डिटर्जेंट भी बना रही है, शैम्पूज भी बना रही है, ठीक है। वो अलग-अलग प्रोडक्ट मार्केट में ऑफर कर रही है, ठीक है। तो वो एक पर्टिकुलर क्लास को जो प्रोडक्ट्स हैं, जो ग्रुप ऑफ प्रोडक्ट्स है, वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट्स है, वो क्या कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर क्लास को टारगेट कर रहे हैं, टारगेट करके उनको सेटिस्फाई कर रहे हैं। एक सेम कस्टमर ग्रुप को टारगेट करके उनको सेटिस्फाई करने की कोशिश कर रहे हैं और सेम आउटलेट से वो जो प्रोडक्ट है वो, वो हम कह सकते हैं बेचा जाएगा, ठीक है, with in given price range. अब इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अभी वो डेफिनेशन तो जो ठीक है, पर अगर हम इसे एग्जाम्पल से समझेंगे और अच्छे से आपको क्लियर होने वाला है, ठीक है। तो हम अभी एक एग्जाम्पल लेंगे हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड, जिसका नाम आपने सुना हुआ, और वो काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स मार्केट में लॉन्च करती है और बेचती है। तो उसकी एग्जाम्पल अभी हम देखते हैं। अब जैसे हमारे पास ये product line की हमारे पास एक एग्जाम्पल आई है, जो कि हमारे पास एक एग्जाम्पल है that is a Hindustan Unilever limited, जो डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स मार्केट में ऑफर करती है। जैसे उनकी एक Product line आती है, सारी प्रोडक्ट लाइन्स है, अलग-अलग प्रोडक्ट लाइन्स है। Product line में सबसे पहले हम बात करें सोप्स की। सोप्स में भी उन पे, उनके पास डिफरेंट डिफरेंट सोप्स हैं।
पियर्स है, लक्स है, रक्सोना है, लिरिल है। इस product line में सर्फ की अगर डिटर्जेंट्स की बात करें, सर्फ भी बनाती है, रिन भी बनाती है, व्हील भी बना रही है। टूथपेस्ट में ये product line, इसमें वो टूथपेस्ट बनाती है, क्लोजअप भी बनाती है, पेप्सोडेंट भी बना रही है, मतलब ब्रांड अलग अलग नाम। शैम्पूज में उनके ऑल क्लियर भी आता है, सनसिल्क आता है, क्लिनिक प्लस आता है, डव आता है। तो ये सारी हमारे पास क्या है, डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास प्रोडक्ट, हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट क्या है, प्रोडक्ट लाइंस है, ठीक है। इसे हम ये भी ये भी बोल सकते हैं, product mix विड्थ भी बोलते हैं इस चीज़ को। अगर पूरी की पूरी बात करें, ये सारी की सारी क्या है, product product mix width. Product mix width में क्या है कि डिफरेंट डिफरेंट उनके पास सारी की सारी प्रोडक्ट लाइंस आती हैं, ठीक है। वो शैम्पू भी बना रही है, वो डिटर्जेंट्स भी बना रही है, वो टूथपेस्ट भी बना रही है, वो शैम्पूज भी बना रही है, ठीक है। तो कई बार कई बार क्या करना पड़ता है कि product line, जब product mix स्ट्रेटजीज होती हैं जो, या हम कह सकते हैं product line स्ट्रेटजीज होती हैं, हमें कुछ product line डिसीजंस लेने पड़ते हैं। product line के रिलेटेड हमें क्या करना पड़ता है, कोई ना कोई कुछ ना कुछ क्या करना पड़ता है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटजीज को अपनाना पड़ता है। उसमें हम पर, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो जिनकी डिमांड आने वाली है, वो प्रोडक्ट हम ऐड कर देते हैं, उन पे हम फोकस करते हैं कि फ्यूचरिस्टिक प्रोडक्ट जो आने वाला है, जो आगे डिमांड होगी, वो प्रोडक्ट हम अपनी product line में ऐड कर देते हैं। कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो मैच्योरिटी स्टेज पे होते हैं, जिनको कोई ना कोई modification की ज़रूरत होती है, जिनको हम या modification की ज़रूरत थी या उन, उन उस प्रोडक्ट का कोई हमें फ़ायदा मिलने वाला नहीं होना चाहिए, ऑब्सोलीट होने वाला प्रोडक्ट होता है, उसको हम अपनी product line से बाहर निकाल देते हैं। मतलब इस तरीके की product line स्ट्रेटजीज हमें अपनानी पड़ती है। तो वो स्ट्रेटजीज कौन कौन सी है हमारे पास? तो उसमें सबसे पहले हमारे पास कौन सी स्ट्रेटजी आ सकती है, that is the सबसे पहले होती है प्रोडक्ट modification. देखो, कई बार आपको अपने प्रोडक्ट को मॉडिफाई करना पड़ता है, उसमें कुछ चेंजेस करनी पड़ती हैं according to the demand of the product. जैसी डिमांड मार्केट में चल रही है वैसे आपको अपने प्रोडक्ट में modification करनी पड़ेगी। ये मोस्टली कब होती है, जब एट मैच्योरिटी स्टेज, जब आपका प्रोडक्ट मैच्योरिटी स्टेज पे पहुंच चुका है, अब उसकी इतनी ज़्यादा डिमांड नहीं है, अब लोग उस प्रोडक्ट से बोर हो चुके हैं, या हम कह सकते हैं नीड ऑफ द डिमांड है। जैसे उस टाइम पे आपको क्या करना पड़ेगा, आप मैच्योरिटी स्टेज पे अपने प्रोडक्ट को मॉडिफाई करना पड़ेगा, थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, चाहे वो डिज़ाइन हो, चाहे वो स्टाइल हो या कुछ भी हो, चाहे उसके फीचर्स हो, एट्रीब्यूट्स हो, उसमें कुछ ना कुछ चेंज करना पड़ेगा।
ठीक है, देखो जैसे हमारे पास आ, आ, गाड़ियों की बात करें, B S four, B S six, ये सारे इंजन आ गए, उसमें modification करनी पड़ी ना हमें, ठीक है, तो वो मॉडिफाई करना पड़ा हमें। जितने भी कार्स आई, व्हीकल्स जितने भी आए हमारे, उसमें हमने बी एस सिक्स इंजन लेके आ गए। जैसे एक्टिवा की बात करें तो पहले five G, five, six G, seven G, ये सारी चीज़ें उसमें चेंजेस कर रहे हैं। सेवन्थ जनरेशन, सिक्स जनरेशन, उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस modifications कर रहे हैं। तो वो modifications उनको करनी पड़ती हैं। कब करनी पड़ती है? जब वो प्रोडक्ट एक मैच्योरिटी स्टेज पे पहुंच चुका हो। तो फिर प्रोडक्ट modification हो सकती है, या क्या कर सकते हैं, product line modification कह सकते हैं, या प्रोडक्ट modification कह सकते हैं। तो उसके बाद product line कॉन्ट्रैक्शन भी कर सकते हैं। जो हमारी product line है, जो हमारी product line है, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो हम कह सकते हैं डिक्लाइन स्टेज पे चले गए हैं। कुछ ऐसे ही आता है ना प्रोडक्ट की, हमने प्रोडक्ट लाइफ साइकिल पढ़ा था, तो आप देख लेना आप उसमें प्ले लिस्ट में, तो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल पढ़ा था, उसमें हमारे पास introduction stage, growth stage, maturity stage और उसके बाद डिक्लाइन स्टेज आई थी। तो डिक्लाइन स्टेज होती है कि जब उसमें कुछ चेंजेस करने का प्रोडक्ट में फ़ायदा नहीं है, तो बेहतर है कि वो मैच्योरिटी स्टेज पे, सॉरी डिक्लाइन स्टेज पे आप उस प्रोडक्ट को हम कह सकते हैं निकाल दो, एलिमिनेट कर दो, ठीक है, उस प्रोडक्ट को एलिमिनेट कर दो, ठीक है। अब देखो, आपने देखा होगा मारुति की जो अभी जितनी भी ज़्यादा कार्स आ रही हैं उसमें उन्होंने डीजल इंजन को बंद कर दिया, डीजल इंजन को ख़त्म कर दिया। पहले ब्रेजा आती थी, ब्रेजा डीजल में भी आती थी, उसके बाद उन्होंने क्या कि डीजल इंजन इंजन पे काम करना बंद कर दिया। हालांकि बाकी सारे ब्रांड्स कर रहे हैं, पर मारुति ने फोकस किस पे किया, पेट्रोल इंजन पे करना शुरू कर दिया। तो उन्होंने product line कॉन्ट्रैक्शन कर दी, उसमें डीजल इंजन हटा दिए, ठीक है। या हम कह सकते हैं अगर बहुत पुरानी अगर बातें करें, पीछे इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो हमारे पास क्या होती थी पहले, टेप रिकॉर्डर होते थे, कैसेट्स आती थी, फिर हमारे पास वो सीडीज़ आ गई, फिर डीवीडीज़ आ गई। तो अब ये कैसेट्स वगैरह मिलती हैं? नहीं मिलती, ठीक है। जो कैसेट प्लेयर जो होते थे हमारे, कैसेट प्लेयर जो होते थे जो हमारे, ये मिलते हैं, अब नहीं मिलते। डीवीडी जो वीसीपी वीसीआर पहले आते थे, डीवीडी प्लेयर, सीडी प्लेयर्स आते थे, वो अब जो बड़े बड़े जो हमारे सोनी वगैरह हैं, उन्होंने अपनी product line में से उनको निकाल दिया। सोनी ने क्या किया है, अभी वो दूसरे टीवी बनाता ही नहीं है, ठीक है। बाकी सारे ब्रांड्स भी वो टीवी जो आते थे हमारे बड़े बड़े टीवी आते थे वो बनाते नहीं है। सभी ने क्या फोकस कर दिया, एलईडीज पे फोकस कर रहे हैं। उन्होंने उनको अपनी product line में से ही निकाल दिया, क्योंकि वो एक मैच्योर डिक्लाइन डिक्लाइन स्टेज पे आ चुके थे, ठीक है। फिर product line modification हो गया, product line कॉन्ट्रैक्शन हो गया, product line expansion.
Product line expansion. Product line expansion थोड़ा सा ऊपर लिख लेते हैं। Product line expansion में हम क्या कर सकते हैं, मार्केटर क्या करेगा, अपनी product line को एक्सपेंड करेगा। क्यों एक्सपेंड करेगा भाई? वो तभी एक्सपेंड करेगा जब उसको लगेगा कि मेरी जो एक फ्यूचर कोई डिमांड है किसी प्रोडक्ट की, वो आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा होगी, ठीक है, उसको वो स्टडी करेगा, एनालाइज करेगा, पहले से समझ जाएगा, तो वो उस प्रोडक्ट को अपनी product line में लेके आएगा। जैसे, जैसे इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स आ रहे हैं, आ रहे हैं ईवी, जितने भी ईवी, चाहे वो आप कार्स ले लो, चाहे आप स्कूटर्स ले लो, बाइक्स ले लो, उसमें भी क्या आ रहे हैं, उसमें अब क्या आ रही है, बैटरी आ रही है। अब वो पेट्रोल वगैरह का काम ख़त्म होने जा रहा है, हो जाएगा, अभी नहीं हुआ पर कुछ टाइम बाद वो चीज़ें शायद हम मान के चल रहे हैं कि वो शायद वो चीज़ें हो जाएंगी। देखिए अभी टाटा ने भी क्या किया, टाटा ने भी अपनी टाटा ने टाटा मोटर्स ने भी क्या किया, अपनी टाटा नेक्सॉन जो लॉन्च की थी वो ईवी लॉन्च कर दी। उन्हें पहले से ही पता था कि शायद आने वाला टाइम क्या है, इलेक्ट्रिकल का है, तो उन्होंने क्या किया, उसको अपने product line में ऐड कर दिया, एक्सपेंड कर दिया, ठीक है। मारुति का भी अभी प्लान है, वो भी अपने ईवी कार्स लेके आ रहा है, किया ऑलरेडी अपनी ईवी लॉन्च कर चुकी है, ठीक है। ये भी हुंडई भी कोना पे काम किया उन्होंने, और काफ़ी सारे और ब्रांड्स हैं जो जो बड़े बड़े ब्रांड्स हैं। अभी जो हम कह सकते हैं टी वी एस ने अपने स्कूटर्स को ईवी में ईवी लॉन्च किया, होंडा ने अभी नहीं किया, पर होंडा का अभी एक्सपेक्टेड है कि ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में जापान में तो लॉन्च हो चुकी है होंडा एक्टिवा। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में शायद इंडिया में भी होंडा की एक्टिवा ईवी आ जाए। तो वो क्या कर रहे हैं, अपनी डिमांड को देखते हुए अपनी product line को एक्सपेंड कर रहे हैं, अपनी product line में उस प्रोडक्ट को लेके आ रहे हैं। तो कंपनी यही करती है कि उनको पता होता है कि आने वाला फ्यूचर किस चीज़ का, तो उसको वो फटाफट से अपनी product line में ऐड कर देती है, ठीक है। ये डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटजीज रहती हैं हर मार्केटर की कि वो इन सभी स्ट्रेटजीज को समझे, उसके हिसाब से डिसीजन ले कि किस प्रोडक्ट को मार्केट में, किस प्रोडक्ट की मार्केट में डिमांड है, किसकी नहीं है, जिसकी नहीं है उसको एलिमिनेट करो या मॉडिफाई करो। अगर किसी की डिमांड है तो उसको जल्दी से पहले ही उस पर काम करना शुरू करो और उसको अपनी product line में product line में ऐड करो, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आता है, जैसे हमने स्ट्रेटजीज की बातें की, उसमें भी हमारे पास दो तरह की स्ट्रेटजीज आती है। Product line स्ट्रेचिंग डिसीजंस होते हैं हमारे पास, product line स्ट्रेचिंग डिसीजंस। उसमें डाउनवर्ड स्ट्रेच या अपवर्ड स्ट्रेच कह सकते हैं। ठीक है, डाउनवर्ड स्ट्रेच मतलब हम इसे एक और नाम देते हैं ट्रेडिंग डाउन। क्या नाम देते हैं? Trading down. मतलब कहने का, अगर मैं इस ग्राफ को समझाऊं आपको तो यहाँ पे मैंने ले ली क्वालिटी, इधर लिया प्राइस, इधर लो इधर हाई, इधर लो इधर हाई। तो हमारा वो कंपनी जिसका अभी प्रेजेंट प्रोडक्ट का क्वालिटी हाई है और उसका प्राइस भी हाई है, इस टाइम पे प्राइस भी हाई है, तो वो क्या है, उसका प्रेजेंट प्रोडक्ट है। तो वो क्या करता है, वो उसने हाई एंड कस्टमर्स को टारगेट किया, पर वो कहता है कि मैं नीचे भी और भी अपने कस्टमर्स जो रह गए हैं, नीचे कस्टमर्स हैं, उनको भी मैं टारगेट करूं। तो वो क्या करता है, अपना नया प्रोडक्ट जो होता है वो थोड़ी सी कम क्वालिटी का और क्या करता है, थोड़ी सी कम प्राइस का लॉन्च कर देता है। ठीक है, चलो मैं एप्पल की एक एग्जांपल लेता हूँ, पर एप्पल में इतना भी नहीं कम करता, पर जैसे मैंने एप्पल का कहा, एप्पल की एक प्रो सीरीज़ आती है, एक मिनी सीरीज़ आती है। ठीक है, तो वो पहले उसके जो प्रेजेंट प्रोडक्ट होते हैं वो जो पहले थे वो सिर्फ एक ही निकालता था, बड़ा प्रोडक्ट एक ही निकालता था, पर अब कुछ सालों से, एक दो साल से उसने मिनी सीरीज़ भी निकालनी शुरू कर दी है। तो उसका प्रेजेंट प्रोडक्ट क्या था, जो हाई क्वालिटी का था, उसका प्राइस भी बहुत ज़्यादा था। ठीक है, तो उसने कहा भाई ठीक है, ये तो मैं अपने हाई एंड कस्टमर्स को टारगेट कर रहा हूँ, फोकस कर रहा हूँ, पर मेरे कुछ उससे नीचे भी कुछ कस्टमर्स हैं, उनको भी मैं टारगेट करना चाहता हूँ, जो लोग अफोर्ड कर सकें, कर सकते हैं, कर सकें, वो भी उसको बाय करें। ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, प्रो तो एक लाख बीस हज़ार, एक लाख तीस, तीस हज़ार का आता है, तो उसने क्या किया कि आईफोन मिनी सीरीज लॉन्च कर दी, जो साइज में भी छोटी थी, मतलब वो क्वालिटी नहीं थी, वो मतलब हम कह सकते हैं वो क्वालिटी नहीं थी, और उसका प्राइस भी कम था, उसका साइज छोटा था, उसका प्राइस भी कम था। उसे हम बोलते हैं that is the downward stretching. ठीक है, present product high quality high price, तो जब नया प्रोडक्ट लॉन्च किया तो वो अपने जो हमारे हायर क्लास से नीचे जो हमारे कस्टमर्स हैं उनको भी टारगेट किया, उनको भी कैटर करने की कोशिश की विद बिट लो क्वालिटी और विद लो प्राइस। ठीक है, इतनी क्वालिटी नहीं कम हो जाती, मतलब हम जैसे मैं एप्पल की एग्जांपल ली, उसकी उस उसमें ये चीज़ नहीं कह सकते कि हम बहुत ज़्यादा क्वालिटी उसकी कम होगी। हाँ, क्वालिटी इन दी सेंस हम ये कह सकते हैं कि उसके प्रो मॉडल और उसके मिनी मॉडल को अगर हम कंपेयर करें तो क्वालिटी का फ़र्क आपको नज़र आएगा, चाहे वो कैमरा में हो, चाहे वो साइज़ में हो, चाहे वो थोड़ा सा डिस्प्ले में हो। ठीक है, फिर अपवर्ड स्ट्रेचिंग को हम एक और नाम देते हैं जिसे हम बोलते हैं ट्रेडिंग अप। इसमें क्या होता है कि जो प्रेजेंट प्रोडक्ट होगा किसी भी कंपनी का, वो उसकी क्वालिटी थोड़ी सी कम होगी, प्राइस भी कम होगा। पर अब उसने क्या सोचा कि मैं अब हाई एंड कस्टमर्स को टारगेट करूँगा। अगर उसका प्रोडक्ट का नाम काफ़ी ज़्यादा चलता है, ठीक है, ब्रांड का नाम काफ़ी ज़्यादा हो गया, तो वो क्या करेगा, अब अपने हाई एंड कस्टमर्स को टारगेट करेगा with high price with high quality. जैसे पहले हमने देखा था कि जो कस्टमर्स देते थे वीवो या वीवो का, या हम कह सकते हैं ये थे अलग अलग फ़ोन्स थे एम आई का, है ना, वो वो दस बारह पंद्रह हज़ार की रेंज में आते थे, ठीक है। वो दस उनके उनका मेन मकसद क्या होता था, दस पंद्रह हज़ार में लो क्वालिटी, उतनी क्वालिटी नहीं होती थी और प्राइस भी उसका क्या होता था, कम होता था। पर अब जब हम देख रहे हैं उसमें क्या है कि उसके प्रोडक्ट अभी भी पचास हज़ार में भी उसका फ़ोन आ रहा है। अब वीवो का कोई एक्स हंड्रेड है, शायद एक्स हंड्रेड प्रो भी आएगा, वो शायद पचास क्रॉस करेगा, फिफ्टी थाउजेंड से अबव होगा। मतलब उसका मकसद क्या है, पहले वो जाना जाता था low quality, bit low quality, मतलब लो क्वालिटी का मतलब अपने कस्टमर्स लोअर जो हम कह सकते हैं मिडिल क्लास लोगों को टारगेट करते थे विद लो प्राइस। पर जैसे उनका नाम बना, उन्होंने क्या किया, अपने हायर एंड कस्टमर्स को भी टारगेट करना शुरू कर दिया with high price with high quality, ठीक है। इसे हम कह सकते हैं that is the that is the upward stretch, और हम कह सकते हैं ट्रेडिंग अप। उसके बाद एक और हमारे पास आती है that is the two way stretch. Two way stretch का मतलब दैट इज, इसे और क्या नाम दे सकते हैं, कंबाइंड स्ट्रेच। इसमें हम क्या देखते हैं कि जो प्रेजेंट प्रोडक्ट होता है वो एक ठीक ठाक अच्छी क्वालिटी का, ना कम ना हाई, उसका प्राइस रेंज भी बीच में होगा, ना ज़्यादा ना कम। तो उसे हम वो क्या है, प्रेजेंट प्रोडक्ट। जब वो देखता है कि उसका प्रोडक्ट अच्छा चला तो वो दोनों तरफ से डिपेंड करता है, वो दोनों क्लासेस को टारगेट करता है। वो मिडिल क्लास थोड़े से जो कम उसको भी टारगेट कर रहा है with with bit low quality और with bit low price comparatively this present product. अब लो क्वालिटी ये नहीं हम समझना कि लो क्वालिटी का मतलब उसकी क्वालिटी बिल्कुल गई गुजरी होगी, ऐसी ऐसी चीज़ नहीं है। मतलब कहने का मतलब उसके कंपैरेटिवली उसकी थोड़ी सी फीचर्स में कमी आ जाएगी, ठीक है। और वो क्या करता है, अपने हायर एंड कस्टमर्स को भी टारगेट करता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको एक बहुत अच्छी स्ट्रेटजी बताऊं किया की, किया मोटर्स ने जब इंडिया में लॉन्च अपनी गाड़ी लॉन्च की तो सबसे पहले उन्होंने कौन सी लॉन्च की थी, सेल्टोस लॉन्च की थी। अच्छी रिसर्च की और उसको किया सेल्टोस को लॉन्च किया, जो एक हम कह सकते हैं अच्छी क्वालिटी थी और एक ऐसा प्राइस था जिसको हम कह सकते हैं हम जो लोग रिस्क टेकर्स हैं वो उसको बाय कर सकते थे, है ना। कुछ ऐसे कस्टमर्स की भी होती है ना जिसमें रिस्क टेकर्स होते हैं, जो रिस्क ले, नई चीज़ आती है उसको ले लेते हैं, बाय कर लेते हैं। तो सेल्टोस को उन्होंने क्या किया, एक इस तरह की इस कैटेगरी में रखा कि उसका प्राइस ठीक अच्छा रखा कि जिसको लोग बाय कर सकें, बाय कर सकें, उसकी क्वालिटी भी अच्छी थी, अच्छी क्वालिटी थी। पर सेल्टोस ने इतना ज़्यादा नाम कमाया किया का, किया का हम कह सकते हैं इंडिया में, इंडिया में एक हम कह सकते हैं बहुत ज़्यादा फैलाव बना दिया कि हाँ लोग किया को जानना शुरू कर गए। हालांकि इंडिया, हुंडई की सिस्टर कंसर्न कंपनी है, हुंडई, हुंडई को जानते थे, किया को भी लोग जानना शुरू हो गए, हालांकि स्पेयर पार्ट्स भी सेम ही यूज़ होते हैं उनके। पर जैसे किया की सक्सेस देखी तो उन्होंने कहा कि ठीक है अब हम क्या करेंगे, उससे थोड़ा सा कम, ये मिड साइज एसयूवी किया ने लॉन्च की सेल्टोस, उसके बाद उन्होंने लॉन्च कर दिया सब कॉम्पैक्ट एसयूवी लॉन्च की, that is Kia Sonet. उसको उन्होंने क्या किया, अब उससे थोड़े से जो लोअर क्लास कस्टमर्स थे, ठीक है, उसको उनको टारगेट किया विद उसमें सेल्टोस से कम प्राइस पे और बिट उससे कम फीचर्स देके। तो अब ये दोनों गाड़ियां क्या होगी, सक्सेसफुल होगी, सेल्टोस भी होगी और सोनेट भी होगी। फिर उन्होंने क्या किया, देखा कि यार हमारे कस्टमर बेस तो अच्छा बन गया, नाम भी अच्छा हो गया, ठीक है, फॉरेन में तो जो फॉरेन कंट्रीज हैं उसमें तो चल ही रही थी। उन्होंने क्या किया, एक हाई एंड प्रोडक्ट इंडिया में लॉन्च कर दिया, that is the Kia EV six, ठीक है, ईवी गाड़ी को लॉन्च कर दिया। जहाँ आपने देखा होगा कि एम एस धोनी जो हमारे पुराने पुराने कैप्टन थे, उन्होंने इसको बाय किया था। तो उसकी जो प्राइस थी अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी टू सेवेंटी लाख थी। अब देखो मिड साइज जो हमारी सेल्टोस थी इसकी ट्वेंटी लाख लगा ले मैक्सिमम, सोनेट की अगर मैक्सिमम का हाई एंड मॉडल है तो फिफ्टीन लाख, मैं अप्रॉक्सीमेटली बता रहा हूँ, कोई एग्जैक्ट फिगर नहीं है। उसकी ट्वेंटी लाख थी, उसकी फिफ्टीन लाख में उन्होंने लॉन्च कर दिया। तो ईवी सिक्स सेवेंटी लाख वही बाय कर सकता था जो high class high end customer होगा। देखो उन्होंने क्या किया, दोनों तरफ से दोनों कस्टमर्स को, दो तरीके की क्लासेस को उन्होंने टारगेट कर लिया। पहले प्रेजेंट प्रोडक्ट क्या था, जैसे किया सेल्टोस, जिसमें वो क्या कर रहे थे, एक ठीक ठीक कस्टमर्स को टारगेट कर रहे थे विद, हम कह सकते हैं मिडिल में रखते हैं इसका प्राइस, ना ज़्यादा हाई ना ज़्यादा लो, क्वालिटी की बात करें ना ज़्यादा हाई ना ज़्यादा लो, ना ज़्यादा हाई प्राइस ना ज़्यादा लो। फिर क्या किया, जैसे सक्सेसफुल हुई सेल्टोस उन्होंने लॉन्च कर दिया अपनी उससे थोड़ी सी कम, that is sonnet. जब दोनों का सक्सेस हुआ बहुत ज़्यादा तो फिर एक लॉन्च कर दी, that is the Kia EV six. तो इस तरीके से जो कंपनीज होती हैं वो अपनी स्ट्रेटजीज बनाती है। तो इसे हमने बोला टू वे स्ट्रेच, ठीक है। तो ये था हमारा आज का topic, that is the Product line, ये थोड़ा सा लंबा टॉपिक था। Product line, इसमें हमने पढ़ा product line के बारे में पढ़ा और पढ़ा कि कौन कौन से product line डिसीजंस हैं, स्ट्रेटजीज हैं जो मार्केटियर्स यूज़ करते हैं, कौन सा प्रोडक्ट मार्केट में जो उनकी Product line में होना चाहिए, कौन सा मॉडिफाई होना चाहिए, कौन सा एलिमिनेट होना चाहिए, ठीक है। ये डिपेंड करता है सिचुएशन के मुताबिक, डिपेंड करता है डिमांड के मुताबिक कि किस तरीके के किस तरीके की स्ट्रेटजी हमने किस टाइम पे यूज़ करनी है, ठीक है। तो आज का फिलहाल टॉपिक इतना ही था, इजाज़त दीजिए, thank you, good bye, take care.